हलो दोस्तों, Amand Computer 2.0 में आपका स्वागत है आज किस वीडियो में आप सेखेंगे कि MS बैड में आप इन्विटेशन कार्ड कैसे बना सकते हैं तो जैसा कि आप लोगों भी दे सकते हैं कि मैं इन्हें मैक्रशप्ट बैड में कुछ इस परकार से एक इन्विटेशन कार्ड बनाया जैसा कि आप लोगों भी देख रहे हैं तो अगर जो आभी कुछ इस परकार से इन्विटेशन कार्ड बनाना चाहते हैं जैसा कि आप लोगों भी देखने कुछ इस परकार से जो डिजाइन आप करना चाहते हैं तो वीडियो पर बने रहेगा चैनल पर नए होंगे तो चैनल के भी सास्क्राइब जरूर कर देजेगा क्योंकि इसी परकार से वीडियो बनाते रहते हैं यह जो इन्विटेशन कार्ड बनाया गया है यह कोचिंग का बनाया है का जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि एख संस्था कोचिंग के लिए बनाया गया है आप चाहें तो इस परकार से आप किसी दुकान के लिए या फिर किसी कंप調 के लिए या फिर में अपना एक नया page MS Buds का open कर लेता हूं तो कुछ इस तरीका से आपको आपको नया page दिखा देगा सबसे पहले जब आप open किजिएगा निव डॉकूमेट लीजिएगा तो आपको कुछ इस परकार से वहां पर page दिखाए देगा इस प्रकार से जब page दिखाए देगा तो सबसे पहले आपको एक page को setup करना होता है तो page को setup करने के लिए देखेगा type bar में एक option आपको मिलेगा layout जैसा कि आप लोगों भी देख रहे हैं इस पर आपको click करना है click करने के बाद आपको margin पर click करना है जो कि देखने में आपको काफी बहतरी न लगता है search for page ज़्यादा बड़ा हो जाता है इसलिए मैं search API पर design कर रहा हूँ तो search API page को में इस तरीका से select कर लेता हूँ इतना काम जब आप कर लिजगा तो इसमें आप अपने हैसाब से border लगा सकते हैं बॉर्डर लगाने के लिए आप देख सकते हैं कि design type पर आपको click करना होगा design type पर click करने के बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि एक option आपको मिलेगा page border इस पर आपको click कर देना है page border पर जब आप click कि जगा हो तो इसमें आपको अनेक प्रकार का window option खुलेगा इस window में आपको देख सकते हैं कि box का option मिलगा इस पर आपको click कर देना है box option पर click करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक option आपको मिल रहा style यहाँ पर आप अलग-अलग lining का style को select कर सकते हैं इसमें चाहें आप तो देख सकते हैं यहां पर color ही अप सिल्क्ट कर सकते हैं जो भी आपको ठिक लगता है या फिर आप चाहें तो art का ओप्सने मिलता है याप को बनाया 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 कुछ neighbors का डिजाइन मिलता है जैसा कि आप लोगों को देख रहे हैं तो आप चाहें तो इसका यूज भी कर सकते हैं तो चलिए मैं अभी आर्ट का यूज कर रहा हूँ क्योंकि इंविटेशन कार्ड में थोड़ा सा बहतर बॉर्डर रहेगा तो ज्यादा अच्छा लगता है इसलिए मैं थोड़ा सा एक फूल वाला जो होता है फ्लावर वाला इसमें बॉर्डर एक रहता है देख सकते हैं कि इस तरीका का बॉर्डर आपको मिलेगा आप चाहें तो यह वाला सिलेट कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो अपने हिसाब से कोई भी बॉर्डर को सिलेट कर सकते हैं इतना काम जब आप कर लिजगा तो देखे इसका बीत, इसका जो मुटा कितना रखना है, आपको पतला कितना रखना है, उससे आप यहां से अज़ेस्टमेंट आप कर सकते हैं, उसको बाचलिए मैं हैं से OK बटन पर क्लिक कर देता हूं, तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों भ जैसा कि आप लोग भी देख रहे हैं, इस तरीका से इससे आप कम कर लिजगा, नीचे बाले बटन पर क्लिक करके इस का बीत को कम कर लिजगा, इसका बैस रखेगा, उसका बाद यहां से OK बटन पर क्लिक कर देजगा, तो इसका क्या हुआ बीत छोटा हो गए, जैसा कि description box में दे दूँगा उस फोटू का उसका यूज आप भी कर सकते हैं तो देखे फोटू लेने के लिए आपको क्या करना होगा इसका पर क्लिक करना होगा पिक्चर पर क्लिक करना होगा और अपने ड्राइब से एक जहां पर भी आप फोटू को डाउनलड करेंगे या फिर टू अपने ड्राइब से इन्सट करें तो देखे पिक्चर फार्मेट का एक ओप्स न आपको दिखाई देता है उसमें आपको ब्रेप टेक्स पर क्लिक करना है और आपको इंप टेक्स कर देना इतना कम आपको हर और पिक्चर में करना होगा तो ही आप इस पिक्चर को adjustment कर तूइ ना काम जो कर लिजीघा तो Уपए तुछी तरीका से छोटा कर लिजीघा जैसा कि आप लोग भी देख रही है इस तरीका से मैं ने क्या-किया इसमें थोड़ा सा आपको अज करना को जाकि ज़्यादा बहतर लिखने में आपको लगे इससे आप तरह से इस तरीका से रोटेट भी कर लेज़ेगा रोटेट करने से भी ज़्यादा बहतरी लगता इस तरीका से जिसके में आपने देखा कि मैंने रोटेट किया रोटेट करने के बाद आप दे सकते हैं किस तरीका समय हाँ पर कुछ इस परकार से हाँ पर मैंने अजेस्टमेंट भी किया अजेस्टमेंट करने के बाद आपको क्या करना होगा आपको इसी का यूज करकर आपको चारोक होना पर इसी तरीका से आपको लगाना है इसी परकार से adjustment कर देना है तो देखिए एक picture है तो दूसरा picture लेने के लिए हम इसी picture को duplicate कर रहे हैं तो duplicate करने के लिए आपको keyword का इस्तमाल करना keyword में shortcut के होटा control प्लस D जब press किज़ेगा तो आप किसी भी picture को duplicate कर सकते हैं सबस्जाइब सकते हैं कुछ इस परकार से जैसा कि आप लोग भी कर लिख रहें कुछ तरी gonna को नीचे में तो आसे टाराइब करונה के लिए इस से लएक ग्रूप कर लेता हुआ त φोटो का यूज मी अपर यूज में पहले एक ही ग्रूप में हम दोनों को नीचे ले जाकर लगा सकते हैं तो ग्रूप करने के लिए आपको कंट्रोल बटन को प्रेस रखना इस तरीका से क्लिक करना है अपने पिक्चर पर एक वार इस तरीका से क्लिक करना है उसको लाइनिंग पर जाना राट क्लिक करना है राट क्लिक करने के बाद प्रिक और आपको प्लिक कर देना है तो यह पिक्चर आपका क्या हो गया गुरूप हो गया गुरूप होने के बाद जब आप कीबड से कंट्रोल प्लस डीप्रेस किजिएगा तो यह दोनों प्रिक्चर डूबलिकेट हो जाए जैसा कि आप लोग भी देख रहे हैं तो इससे परकार से मैं आप देख सकते हैं कि मैं हाँ पर रोटेट कर रहा हूं तो इस तरीका से आपको भी रोटेट कर देना है यतना कम आपको करना है इसे आप अच्छी तरीका से जो कीबड का राया लेट का बटन होता है उसका आप यूज करकर आप अच्छी तरीका से इसमें अ लगा सकते हैं तो चलिए मैं एक सरस्ति माता के हाँ पर फोटो लगा देता हूं तो अपने ड्राइब से में एक फोटो को मैं ने डाउनलोड किया था इसे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं अपने हसाब से तो कुछ इस तरीका से मैं पर पिक्चर लगा देता हूं ताक जो कि ज्यादा भेत लगे यहां से मैं in phone to text कर लेता हूं उसके बाद इसे में अच्छी तरीका से छोटा कर लेता हूं ताकि मैं इसमें अच्छी तरीका से adjustment कर दूं यह जो आप invitation लोगो डिजान कैसे कि एे जाता है तो उसका लिंक भी पयिस्सक्रिप्शन बॉक्स में में दे टीया हुआ से जा कर आप लोगो डिजान करना सीख शकते हैं तो इस तरिख 술 खते हैं कि मैं आप पिक्चर लगा डेता हूं सैन्टरowej मैं आपर setup कर दिया हूं उसके बाद आप चाहें तो इसमें उपर में लिख सकते हैं जाए माता दी या फिर आप चाहें तो हिंदी में भी लिख सकते हैं चलिए मैं ओप你 इसमें सब्पर double एक लिख सकते हैं होम पर क्लिक केजिएगा मैंने आपको रर एक वीडियो में बताता हूं को होम पर आप किलिक करो कर कर पर चाहु को पूछ को कि और से हमें कर सकते हैं मैं हो ये बार बार दोहराते लाता हूं हर एक वीडियो में और इसका मैं क्या करता हूं यहां से इसका outland को हटा देता हूं outland हटाने के बाद आप इसका shadow भी हांसे remove कर दीजिएगा remove करने के बाद इसमें आप color भर सकते हैं red हो गया रीड बलेक जो भी आपको लगता है उसका यह आप यूज कर सकते हैं साइच को थोड़ा से मैं छोटा कर देता हूं छोटा करने के बाद इसे भी मैं क्या करता हूं ची तरीका से हाँ पर मैं थोड़ा से अजेस्टमेंट परफेक्ट तरीका से मैं कर लेता हूं इतना काम जब करने के लिए मैं आपको बताया था कि Ctrl-D आप प्रेस करकर किसी भी पिक्चर को हो गया टिक्स को हो गया आप डूलिकेट कर सकते हैं इसी में मैं मैं लिख देता हूं इस तरीका से मैं लिख देता हूं आई एन भी आई टी ए टी आई ओन इंविटेशन काड कुछ इस परकार से यतना काम करने के बाद इसे मैं यहां पर थोड़ा साच्छी परकार से अजेस्टमेंट मैं कर देता हूं उसके बाद आप चाहें तो इसका जो फॉंड का इस्टाल भी स्लेट कर सकते हैं जो भी आपको लगता है ठीक इस तरीका से इसका अंडरलाइन कर सकते हैं इसका अलग आप स्लेट करा सकते हैं जो भी आपको लगता है उसका आप यूज कर सकते हैं इतना कम आपको कर लेना है आप अपने हैसाब से भी डिजाइन कर सकते हैं यह कोई क तरीका से invitation card बना सकते हैं तो चलिए मैं इतना मैंने आपको उताया कि इस तरीका से आप कर लेज़ेगा उसके बाद मैं यहां से duplicate कर लेता हूं से मैं duplicate करने के बाद मैं अपना जो भी मेरा कोचिंग का नाह में उसका मैं यहां पर लिख देता हूं तो इतना काम जबब कर लिज़ेगा तो इस तरीका से जैसा कि आपको देख रहे हैं इस तरीका से मैं यहां पर मैं अपना कोचिंग का नाम लिख रहा हूं से फोर्मेट पर क्लिक करने के बार को टेख्स इफ्यक्त पर क्लिक करना है नीचे में और को ब्राइज को हैर कर अब बड़ा चोटा है चमस्तोर कर सकते हैं इस तरीका से इसमें देच सकते हैं की बहुत सब्सक्राये को आपको मिलेगा इसका भी आप चाहें तो यूज कर सकते हैं अपने टेक्स में जैसा कि आप लोग देख रहे हैं टेक्स को मूब कर सकते हैं राउन कर सकते हैं जो भी आपको लगता है उसका यूज आप कर सकते हैं इतना काम करने के बाद होम टैपर में क्लिक करता हूं इसक एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि हाँ पर आपको एक से अपको मोर और प्लिक करना है क्लिक करने के बाद आप यहां पर सब्सक्राइब कर देख रहे हैं और कुछ इस प्रकार से आपको यहां पर श्रेट अप कर देना जैसा कि आप लोग भी देख रहे हैं और इसमें क्या कर तो यहां से मैं color fill कर देता हूं जैसे कि आप देख सकते कि यहां पर मैं yellow color को में फिल कर देता हूं और यहां पर मैं यह क्या करता हूं इस तरीका से मैं इस तरीका से color को में फिल कर देता हूं और इसका यूज़ देख सकते कि आप यहां से भी कर सकते जो भी आपको लगता है ठी किस तरीका से आप कर सकते हैं यानि किस तरीका से जैसा कि आप लोग अभी दे सकते हैं कि क्या कैमने टाइप कर रहा हूं यानि कि इस तरीका से जैसे कि आप लोग अभी दे सकते हैं कि क्या क्या में type कर रहा हूँ आप अपने साफ से भी type कर सकते हैं तो थोड़ा सा मैं वीडियो को fast करतेता हूँ ताकि वीडियो लमबा नहीं हो और आपका समय भी बचत हो तो मैंने आपको बता कि मैं जो भी काम करूँगा तो टेक्स को मैं duplicate करकर ही करूँगा दीसी तरीका से आपको टेक्स को duplicate करते हुए रहना है और आपको लिख देना है जो भी आप लिखना चाहते हैं जैसे कि मैं जो बनाओंगा re-opening institute का मैं बना रहा हूँ तो मैं यहाँ पर लिखेंगा reopening my institute और जो भी लिखेंगे you are especially invited और reopening का जो पाले से रहेगा जो अस्थान जहां पर reopening हो रहा है उसका जगहा का नाम में लिखेंगा और date लिखेंगा time लिखेंगा और जो reopening के direct deck में उनका नाम लिखेंगे और जो उनका mobile number है और लिखेंगे और थोड़ा सा detail आपको यहाँ पर fill कर देना है तो fill करने के लिए मैंने आपको बताया था कि आपको control पर से depress करना है duplicate करना text को उसी में आपको लिखना है color को fill करना जो भी आपको लगता है उस तरीका से fill कर देना है और सभी को क्या करना है बीच में adjustment करते हुए चलना है तो चलिए मैं आपको फट फट करकर दिखा देता हूं तो दोस्तों जैसा कि आप लोग भी दे सकते हैं कि मैंने इस तरीका से कुछ टाइप कर दिया है इसमें मैंने re-opening लिखा है क्योंकि जो इंसयूट आप देख रहे हैं जिसका नाम इनका re-opening हो रहा है यानि कि यह एक जगह से दुसरे जगह जा रहा है इसलिए यहां पर मैंने re-opening लिखा है नेगर डेक्ट यह उपनिंग लिखा है इसे तरीक आशेज दirt सकते हैं कि मैंने डेट मिखा टाइम लिखा डाया लिखा मोद्न में लिखा अगर जो रातabetes नेर यह आ पковर इसकाते हैं तो मैं आपको बताना चाहते हूं कि इसमें भी मैंने कुछ नहीं किया मैं बार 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 बता रहा हूं कि मैंने इससे टाइप करने के लिए मैं डूब्लिकेट के किया हूं टेक्स को और मैंने फॉंड का इसाल को बतला और इटाइलिक किया बोल्ड किया और क्लोर को मैंने च सकते हैं इसमें दे सकते कि मैंने फोटो का यह कुई आप चाहें तो यहाँ पर लोगों का भी उच कर सकते हैं तो चलिए दोस्ते इस तरह का साथ तो बनाना सिख गए आप एक वर बनाने का ट्राय जरूर किजिएगा अगर जो वीडियो आप ठेक लगा तो वीडियो को लाइ